सो, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में ये देखा था, अब हम यहाँ पे बनाने वाले हैं address like content info get in touch, ठीक है। तो प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे, फ्लैश बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम ले लेते हैं वर्टिकल एरो। और आपको पता ही है एडवांस पे आना है और क्या अनलिंक कर देना पैडिंग को, और यहाँ पे सिक्सटी बॉटम टॉप बॉटम से सिक्सटी सिक्सटी। ओके, लेआउट पे आकर के आप भूल ही गया होगे ना, याद था आपको। यहाँ पे कंटेंट विद थर्टीन हंड्रेड कर देना है। प्लस आइकन पे क्लिक करो। चलो इस बार तो हम लेंगे नहीं, जस्ट यहाँ से कॉपी करके यहाँ पेस्ट करेंगे, ना कि कोई हेडिंग वगैरह लेंगे। और यहाँ सिर्फ कंटेंट चेंज करना है, क्योंकि अब थोड़ा स्मार्ट बनना है ना, ना कि हार्ड वर्किंग करना है। Hard work plus smart work. तो यहाँ पे आप लिखो गेट इन टच, ठीक है, लिख लिया। इसका अलाइनमेंट हम चेंज कर देते हैं, लेफ्ट में कर देते हैं। और नाइन डॉट पे क्लिक करो और यहाँ कंटेनर लेना है। कंटेनर किस लिए, हम इस कंटेनर के अंदर एक और कंटेनर लेंगे, फिर इसी कंटेनर को डुप्लीकेट करेंगे। तो दो कंटेनर आ गया। एक साइड हम लेने वाले हैं सारी चीज़ें, एड्रेस लिखेंगे और एक तरफ रहेगा हमारा मैप। तो इस पे जैसे हम पहले से करते आ रहे हैं, मेन कॉलम क्लिक करके इसे हॉरिजॉन्टल कर लेना है। प्लस अगर में क्लिक करना है, यहाँ पे हमारी एड्रेस, फिर से आपकी मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी इस साइड रहेगी और इस साइड रहेगी आपके मैप। आप चाहो तो इधर भी मैप रख सकते हो, वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ रख सकते हो। तो यहाँ पे मैं आइकॉन बॉक्स लूँगी, ठीक है, और ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। तो यहाँ पे हमें लेना है मैप। मैप सर्च करोगे यहाँ पे आ जाएगा मैप, क्लिक कर दिया आपने। मेन यहाँ पे भी सेम वैसे ही ऑप्शन आता है, चाहो तो ऐसा रख सकते हो, चाहो चाहे तो आप स्क्वायर भी रख सकते हो। तो चलिए इस बार हम स्क्वायर ही रखते हैं, ठीक है, या उसको स्टैक्ड कर देते हैं, जैसा आपको सही लगे। मुझे तो सर्कल ही अच्छा लगता है, लेकिन रखना है फ्रेम में रखना है। लिखो यहाँ पे एड्रेस और यहाँ एड्रेस डाल दो, Kolkata, West Bengal. Great, amazing. Style पे आइए, लेफ्ट कर दीजिए। अगर आप ऐसे करोगे तो टॉप में चला जाएगा, लेफ्ट करोगे आइकन का पोजीशन लेफ्ट में चला आएगा। वर्टिकल अलाइनमेंट मिडल, लाइक इस आइकन का मिडल कर देना, और अलाइनमेंट सभी कंटेंट का लेफ्ट रहेगा। आइकॉन स्पेसिंग है तो आप यहाँ आइकॉन स्पेसिंग ट्वेंटी फाइव ही रखो जो डिफ़ॉल्ट थी, और कंटेंट स्पेसिंग जो है वैसा रख सकते हो। आइकॉन की साइज़ डिक्रीज़ करते हैं ट्वेंटी फाइव, Thirty, thirty five I think हम यहाँ पे थर्टी फाइव कर देते हैं, ठीक है। बाकी चीज़ें तो करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप चाहो तो एक्सेंट रख सकते हो कलर या सेकेंडरी, जैसे कि हम कलर स्कीमा फॉलो करते आ रहे हैं। कंटेंट आओ, कंटेंट पे क्लिक करो, यहाँ पे प्राइमरी एंड बाकी चीज़ें सही हैं, बस यहाँ पे आपको साइज़ की प्रॉब्लम को सॉल्व कर देना है। यहाँ पे ट्वेंटी टू, चलो ट्वेंटी टू कर देते हैं इसको सिक्स हंड्रेड, ओके। बाकी चीज़ें सही हैं जैसा आप देख पा रहे हो। फिर क्या करना है, डुप्लीकेट करिए और इसको डुप्लीकेट करिए। एक तरफ आपकी जो मिडल वाली है इसमें आप ईमेल डाल दीजिए, ईमेल, और यहाँ पे मेल लिख दीजिए info at the rate digital Archana dot in, ठीक है। ईमेल हो गया। यहाँ पे फ़ोन नंबर, अच्छा हाँ, आपको यहाँ पे आइकॉन बदल देनी है, यहाँ पे मेल करिए या इन्वॉल्व डाल दीजिए, इन्वॉल्व ये वाली डाल दीजिए, आ गया। यहाँ पे मैंने क्लिक करके चेंज कर दिया। सेम वैसे यहाँ पे भी क्लिक करिए और यहाँ पे डाल दीजिए फ़ोन, जो चाहिए वो आपको डालना है यहाँ पे। ग्रेट हो गया। और यहाँ पे मोबाइल या फ़ोन, फ़ोन डाल दीजिए और यहाँ नंबर लिख दीजिए प्लस नाइन वन, जो भी कुछ डाल देना है, ऐसे हो गया। ग्रेट। अब मेन काम क्या करना है, आपको क्लिक करना है, जिस कंटेनर के अंदर हमने तीनों एलिमेंट्स को यूज़ किया है उस वाले कंटेनर को क्लिक करना है। क्लिक करके उसको सेंटर कर लीजिए, ठीक है। ये नहीं, स्टार्ट ही रखिएगा। अलाइनमेंट, ये जो है ना अलाइन आइटम, ये जो आइटम आपने लिए है इसके लिए है, इसको इसको नहीं करना आपको, ठीक है। इसको जैसे वैसे छोड़ दीजिए, बस इसको सेंटर कर लेना है। प्लस आइकन पे क्लिक करके हमें लेना है मैप, ये रहा मैप, आ गया मैप। इसमें आपको एड्रेस डालना है, जैसे कि आपकी जो भी ऑफिशियल एड्रेस है, लोकेशन है, वो डाल दीजिए यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे बैंडेल कोलकाता वेस्ट बंगाल, तो ये दिखा देगा। और जूम करना चाहो तो इसको जूम कर लो, यहाँ से फिफ्टीन मैंने जूम कर दिया, तो यहाँ पे इस तरह से एड्रेस चला आएगा। हाइट आप इंक्रीज़ करना चाहोगे, हाइट इंक्रीज़ हो जाएगा। देखिए इतना हाइट नहीं चाहिए, लगभग आप फोर हंड्रेड रख सकते हैं यहाँ पे फोर हंड्रेड। और इसको हम मिडल कर लेते हैं, क्लिक करिए और यहाँ पे मिडल, ठीक है, ये वाले यहाँ पे मिडल, आई थिंक पहले नहीं हो पाई थी इसीलिए। चलिए ग्रेट हो गया। इस तरह से आप मैप दे सकते हो अपना। यहाँ पे सही से एड्रेस डालिएगा, यहाँ पे सही से कैच नहीं कर पाया है तो यहाँ पे देखते हैं, डाल देती हूँ अपना पिन, अगर डालूँगी तो शायद आ जाए। मैं चलो कोलकाता एक वेस्ट बंगाल डाल देती हूँ। तो देखो यहाँ पे चला आया। सही से आपको यहाँ पे मैप डालना होगा, अदरवाइज़ नहीं आएगा, ठीक है। चलिए आपने मैप भी बनाना सीख लिया।
गेट इन टच चाहो तो सेंटर ही रख सकते हो, अपडेट कर दीजिए। अब हम बनाने वाले हैं F A Q। F A Q के लिए सबसे पहले क्या करो, आप नीचे आओ, प्लस आइकन पे क्लिक करो और यहाँ से फ्लैश बॉक्स और नया रो, हम लोग नया रो, रो ले लिए, नया कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। 6 डॉट पे क्लिक करिए, सबसे पहले यहाँ पे 1300 और एडवांस पे आकर के पैडिंग को अनलिंक और यहाँ पे टॉप से 50, बॉटम से 50। देन यहाँ पे क्या करना है आपको, पहले तो क्लिक करके इस हेडिंग को चेंज कर दीजिए, यहाँ लिखिए FAQ और सो इसका फुल फॉर्म होता है फ्रिक्वेंट आस्क क्वेश्चन, ठीक है, फ्रिक्वेंट आस्क क्वेश्चन। चाहो तो उसको लिख सकते हो टोटल, ठीक है। और यहाँ चाहो तो यहाँ पे एक डाल सकते हो डिस्क्रिप्शन, आस्क्ड क्वेश्चन बिलो, ठीक है। इसको सेंटर कर दीजिए। 9 डॉट पे क्लिक करिए, यहाँ मैं दिखा दूँ क्या यूज़ करने वाले हैं। लगभग हमने ये सारे यूज़ कर लिए, देखो बेसिक वाले कंप्लीट हो गए हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे और आपने प्रैक्टिस किया होगा तो देखिए सभी का हमने यूज़ कर लिया। अब बाकी इसमें बस बच गए हैं। काउंटर भी यूज़ हो गया, प्रोग्रेस भी हो गया, टेस्टमोनियल भी हो गया, टैब भी हो गया, बच गया क्या, एकॉर्डियन और टॉगल और सोशल आइकॉन्स, ये सारे हैं नीचे वाले सारे। और रेटिंग्स हमने यूज़ कर, कर लिया है। अब बाकी ये चीज़ें यूज़ करनी है। अभी मैं करूँगी एकॉर्डियन, ड्रैग एंड ड्रॉप करके नीचे लाइए तो यहाँ पे चला आया। पहला क्वेश्चन आप लिख सकते हो, why I should join this course, जैसा कि हमेशा लैंडिंग पेज में क्वेश्चन रहता है। What benefit I will get, what benefits I will get. फिर यहाँ पे एक और क्वेश्चन, इसी को कॉपी कर दीजिए और यहाँ पे क्वेश्चन रहेगा will I get, will I get 24/7 support, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन कुछ कुछ आपको लिख लेना है, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन आप तो पता ही, यहाँ पे टाइटल लिखना है, यहाँ पे कंटेंट है और कुछ ज़्यादा है नहीं इसमें, बस यही रहता है टॉगल में। अकॉर्डियन आइटम्स में जो है ना इसी तरह का रहेगा, ठीक है। उसके बाद आप देखिए आइकॉन, आइकॉन क्या है, प्लस, आप चाहो तो इसमें एरो डाल सकते हो, देखो एरो आ गया ना, तो एरो चूज़ कर सकते हो इसके लिए इस तरह से। और यहाँ एक्टिव आइकॉन में ऊपर का जो अप में जाएगा वो एरो ले लीजिए, इंसर्ट, तो देखिए इस तरह से आएगा, ठीक है। और यहाँ पे टाइटल जो है एस डी एल टैग, इसको जैसा डिफ़ॉल्ट ऐसा छोड़ दीजिए। फ्रिक्वेंट एफ ए क्यू स्कीमा, आप स्कीमा कर सकते हो कुछ ऐसा, इसको करने की ज़रूरत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। स्टाइल पे आइए, यहाँ पे हम स्टाइल देंगे। बॉर्डर विद, जो बॉर्डर है उसका विद, इस तरह से आप बॉर्डर दे सकते हो।
तो यहाँ पे हम बॉर्डर वन रखेंगे, इसका कलर हम सेकेंडरी यूज़ करेंगे। टाइटल बैकग्राउंड कलर आप दे सकते हो, कलर तो यहाँ पे कलर हम सेकेंडरी नहीं ब्लैक ही यूज़ करते हैं। एक्टिव कलर, हाँ एक्सेंट सही है। टाइपोग्राफी में साइज़ हम छोटा कर देंगे, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू भी ज़्यादा लग रहा है, लेकिन इसको हम सिक्स हंड्रेड कर लेते हैं और इसको हम एटीन करते हैं, ठीक है। उसके बाद कुछ और नहीं करना, आइकॉन पे आ जाइए। आइकॉन को देखिए अभी क्या अलाइनमेंट आपकी स्टार्ट में, इसको आप एंड में कर दीजिए। यहाँ पे इसका आप कलर दे सकते हो, कलर आप सेकेंडरी रखिए और एक्टिव कलर एक्सेंट रखिए। स्पेसिंग है, स्पेसिंग देने को ऐसा लाभ नहीं है, देखिए कोई क्योंकि ऑलरेडी वो एंड में है तो स्पेसिंग देने का कोई हमें बेनिफिट नहीं मिलेगा। कंटेंट का यहाँ पे बैकग्राउंड आप दे सकते हो, जैसे अगर मैं बैकग्राउंड दूंगी तो देखिए कंटेंट का बैकग्राउंड चेंज होता हुआ नज़र आएगा। तो चाहो तो आप यहाँ पे बीजी कलर दे दो और कलर तो ऑलरेडी टेक्स्ट का कलर ही रहेगा, और आप चाहो तो इसको फिफ्टीन कर दीजिए, ठीक है। और टेक्स्ट शैडो पैडिंग मेरा देना नहीं है। चलिए अभी अब देखिए अपनी एफ ए क्यू सेक्शन को कुछ ऐसी आएगी, ठीक है। तो ये काम कर सकते हैं। और यह चाहो तो यहाँ पे बॉर्डर ना दे करके आप चाहो तो टाइटल का बैकग्राउंड कलर दे दीजिए, सबसे बढ़िया है ये बैकग्राउंड कलर। ऐसा भी आप कर सकते हो, अपडेट कर दीजिए ऐसे, ठीक है। तो ये एक तरह का आप एफ ए क्यू सीख गया आपने। अगर आपको इस तरह से अलग अलग फॉर्मेट में चाहिए तो इस तरह का लाइक एक ही रखिए या इसी को डुप्लीकेट कर लीजिए, तो ये अलग अलग नज़र आता हुआ आपको दिखेगा। लेकिन ये क्या होता है, ओपन हो जाता है, तो ये सही नहीं रहता है, इसीलिए हमें सबको एक साथ रखना पड़ता है। तो कंट्रोल जेड में कर देती हूँ, ठीक है। चलिए ये हो गया। चलिए अब हम यूज़ करेंगे टॉगल का। नीचे आते हैं, देखते हैं ये हमें कैसा परफॉर्मेंस देता है। टॉगल को ड्रैग एंड ड्रॉप नीचे कर लिए, दोनों का काम सेम है लगभग, दोनों ही एक है। ऐसा आप देखो, क्लिक करोगे देखो यहाँ पे भी एरो आ रहा है, ठीक है। इंसर्ट कर दीजिए और यहाँ पे क्लिक करके इसे इंसर्ट कर दीजिए। क्वेश्चंस भी सेम है, सेम जैसा आपने उसमें डाला था अकॉर्डियन में, सेम टॉगल में भी डालोगे वैसा ही एकदम है। और सेम वही ऑप्शंस हैं जो हमने अकॉर्डियन में देखा था। यहाँ पे सिर्फ एक ऑप्शन दिखता है, वो है आपके स्पेस बिटवीन। ये चीज़ आपके अकॉर्डियन में नहीं था, बॉर्डर तो था ही, टाइटल था ही, कलर वगैरह था ही, बैकग्राउंड भी था, लेकिन ये ऑप्शन नहीं था। देखिए ये आप में है, ठीक है। और बॉर्डर दे दो आप, यहाँ पे इस तरह का आपका ऑप्शन है स्पेस बिटवीन का। टाइटल पे आइए, यहाँ पे आप साइज़ छोटा कर दीजिए, एटीन सिक्स हंड्रेड, आइकॉन एंड कलर दे दीजिए, कलर और फिर एक्टिव का कलर एक्सेंट। कंटेंट पे क्लिक करिए और यहाँ पे भी ये फिफ्टीन कर दीजिए। तो लगभग सेम ही है, सब देख पा रहे हो, है ना। उसमें हमने बॉर्डर नहीं डाला था, इसमें बॉर्डर डाला हुआ है। अगर आप ज़ीरो कर दोगे तो फिर बॉर्डर हट जाएगा, ठीक है ना। तो आपको समझ में आ गया होगा, जो आपको बेटर लगे आप वो यूज़ कर सकते हो। ये भी यूज़ कर सकते हो, ये भी यूज़ कर सकते हो। अपडेट कर दीजिए और अभी अब देखिए।